हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आप सबका आपका अपना यूट्यूब चैनल अब पढ़ेगा इंडिया में। आज हम लोग इस वीडियो में देखेंगे जो हम लोगों ने Bihar daroga मुख्य परीक्षा के लिए जो सुपर फास्ट रिवीजन स्टार्ट कर रखा है, उस सीरीज में आज आगे बढ़ते हुए हम लोग देखेंगे Revision Set 08। इससे पहले रिवीजन सेट के सात सेट ऑलरेडी अपलोडेड है, अगर आप नहीं देखें तो जाकर प्लेलिस्ट से देख सकते हैं। साथ ही साथ Bihar daroga मुख्य परीक्षा के लिए अलग-अलग बुक से काफ़ी सारे सेट्स जो हैं वो पूरे एक्सप्लेनेशन के साथ भी अपलोडेड है, अगर आप नहीं देखें तो वो भी जाकर प्लेलिस्ट से देखिए, वो आपके आगामी एग्जाम के लिए काफ़ी लाभदायक साबित होगा। इसका अगर आप लोगों को pdf चाहिए तो pdf के लिए वीडियो के दिए गए डिस्क्रिप्शन लिंक से या तो फिर आप लोग जाके व्हाट्सएप ग्रुप ज्वाइन कर सकते हैं या फिर टेलीग्राम ग्रुप ज्वाइन कर सकते हैं, वहां से आप जाकर इसका pdf जो है वो ले सकते हैं। तो चलिए अब बढ़ते हैं अपने क्वेश्चंस की तरफ। इसमें, अ, जो, अ, मैथ्स का जो, अ, क्वेश्चन है उसको मैं स्किप कर रहा हूं क्योंकि मैथ्स के क्वेश्चंस का जो सॉल्यूशन है वो ऑलरेडी मैं pdf के लास्ट में आप लोगों के लिए अटैच कर दिया हूं, आप लोग वहां से जाके इसका आंसर जो है वो प्राप्त कर सकते हैं। आगे कह रहा है कि, अ, माउंट आबू जो एक पर्वतीय स्थल है कौन सी पर्वत श्रृंखला पर स्थित है? तो माउंट आबू, अ, अरावली पर्वत श्रृंखला पर स्थित है और अरावली पहाड़ियों की जो सर्वोच्च चोटी है वो माउंट आबू पर स्थित गुरु शिखर है। अरावली जो है वो भारत की एक प्राचीनतम पर्वत है। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा वो होगा option number C Aravalli. Next question कह रहा है कि C U S O four five H two O में किस प्रकार के बंध जो है वो विद्यमान होते हैं? तो इसमें विद्युत संयोजक बंध, सहसंयोजी और समन्वयी उप सहसंयोजी बंध जो है वो विद्यमान होता है। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर सी। आगे कह रहा है कि इकेबाना जो है वो किसका जापानी रूप है? तो इकेबाना जो है वो फूलों की सजावट का जापानी रूप है, रूप है। इस कला में आकाश, पृथ्वी और मानव जाति, तत्वों का एक संतुलित ढंग से प्रतिनिधित्व किया जाता है। तो इस क्वेश्चन का जो सही आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर सी, फूलों का सजावट का एक जापानी रूप है। जापान से याद रखिएगा, जापान को उगते हुए सूर्य का देश कहा जाता है। जापान का मैनचेस्टर जो है वो ओसाका को कहा जाता है और जापान की राजधानी जो टोक्यो है वो होन्शू द्वीप पर स्थित है। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर 9, कह रहा है कि किसी तार वाले वाद्य यंत्र में पैदा हुए संगीत की ध्वनि की गुणवत्ता जो है वो किस पर निर्भर करती है? तो ध्वनि की तरंग के रूप पर निर्भर करता है। तो इस क्वेश्चन का जो सही आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर डी, ध्वनि की तरंग के रूप पर निर्भर करता है। ध्वनि से याद रखिएगा, ध्वनि के लिए माध्यम की आवश्यकता नहीं होती है। ध्वनि का वेग जो है वो सबसे अधिक ठोस में होता है। ध्वनि जो है वो निर्मात में गमन नहीं कर सकती है। डेसिबल जो होता है वो ध्वनि की तीव्रता का मात्रक होता है और हवा में ध्वनि का जो वेग है वो 332 मीटर पर सेकंड है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि जिब्राल्टर जल डमरू मध्य जो है वो किनको जोड़ता है? तो जिब्राल्टर जल डमरू मध्य जो है वो अटलांटिक महासागर और भूमध्य सागर को जोड़ता है और जिब्राल्टर जल डमरू मध्य जो है वो यूरोप और अफ्रीका को अलग करता है, मतलब स्पेन और मोरक्को को अलग करता है। तो इस क्वेश्चन का जो सही आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर सी, अटलांटिक महासागर और भूमध्य सागर को जोड़ता है।
नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है भारत का सबसे बड़ा सौर शक्ति संयंत्र जो है वो कहाँ स्थित है? तो देखिए अकॉर्डिंग टू अगर ऑप्शन देखते हैं नागरकोइल, भादला, जैसलमेर और कच्छ का रण, तो भारत का सबसे बड़ा जो सौर शक्ति संयंत्र है वो भादला राजस्थान में स्थित है। तो इस क्वेश्चन का जो सही आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर सी। याद रखिएगा एक अंतर्राष्ट्रीय सौर ऊर्जा है उसका मुख्यालय जो है वो गुरुग्राम में स्थित है और सौर ऊर्जा के लिए सौर प्लेट में सिलिकॉन का उपयोग किया जाता है। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व कह रहा है वायु में कार्बन के कण निकालने के लिए कौन से सिद्धांत का प्रयोग किया जाता है? तो इसमें वैद्युत कण संचालन सिद्धांत का प्रयोग किया जाता है जो कि इलेक्ट्रोफोरेसिस तकनीक पर कार्य करता है। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर सी, वैद्युत कण संचालन। नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है कि परमाणु इसके धनायन एवं ऋणायन की त्रिज्या का सही क्रम क्या है? देखिए किसी भी परमाणु की धना के धनानन की जो धनायन जो होगा उसकी त्रिज्या उस परमाणु की त्रिज्या से कम और ऋणायन की त्रिज्या उस परमाणु की त्रिज्या से अधिक होती है। तो इसलिए इस क्वेश्चन का जो सही आंसर होगा वो होगा option number A. Next question कह रहा है कि जैनियों के द्वारा अपने पवित्र ग्रंथों के लिए सामूहिक रूप से किस शब्द का प्रयोग किया जाता है? तो उसके लिए आगम शब्द का प्रयोग किया जाता है क्योंकि जैन धर्म के साहित्य को आगम कहते हैं। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर बी, आगम। नेक्स्ट है कि एक उष्ण वस्तु उष्मा विकिरण के रूप में अपनी उष्मा अपने परिवेश में छोड़ देती है, उष्मा हानि की दर जो है वो किस पर निर्भर करती है? तो उष्मा हानि की दर जो है वो वस्तु और परिवेश के तापमान के अंतर पर निर्भर करती है। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा वो होगा option number C. Next question है क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन कह रहा है निम्नलिखित में से कौन जो है वो कार्बोलिक अम्ल के नाम से जाना जाता है? तो कार्बोलिक अम्ल के नाम से जाना जाता है फिनॉल, और जिसका कि सूत्र होता है सी सिक्स एच फाइव और ओ एच। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर ए। वहीं अगर हम लोग एथेनॉल की बात करते हैं तो एथेनॉल का सूत्र होता है C two H five O H. Acetic acid की बात करते हैं तो C H three C double O H और ऑक्जेलिक एसिड की अगर बात करते हैं तो इसका रासायनिक सूत्र होता है C two H two O four. Next है कि टिहरी बांध जो है वो किस नदी पर बना हुआ है? तो टिहरी बांध जो है वो भागीरथी नदी पर उत्तराखंड में बन उत्तराखंड में बना हुआ है, जो कि भारत का सबसे ऊंचा बांध है। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर बी। आगे है कि किस देश के साथ भारत की सबसे लंबी अंतर्राष्ट्रीय सीमा लगती है? तो भारत की सबसे लंबी अंतर्राष्ट्रीय सीमा जो है वो चार हज़ार छियानवे दशमलव सात किलोमीटर लगता है बांग्लादेश के साथ। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर डी, बांग्लादेश। बांग्लादेश जो है वो असम, मेघालय, मिजोरम, त्रिपुरा और पश्चिम बंगाल से अपनी सीमा जो है वो साझा करता है। नेक्स्ट है कि निम्नलिखित में से किस प्रकार का बाजार कीमतों को नियंत्रित करने में असमर्थ रहता है? तो पूर्ण स्पर्धा बाजार का बाजार कीमतों को नियंत्रित करने में असमर्थ रहता है। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर बी।
नेक्स्ट कह रहा है कि निम्नलिखित में से भारत निम्नलिखित में से भारत का कौन सा उष्णकटिबंधीय सदाबहार वन से ढका हुआ है? तो उष्णकटिबंधीय सदाबहार वन से ढका हुआ है पश्चिमी घाट। तो इस क्वेश्चन का जो सही आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर सी, पश्चिमी घाट। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा क्वेश्चन नंबर 23, कह रहा है कि ऐसा कौन सा विटामिन है जिसकी अत्यधिक मात्रा के सेवन से वो शरीर में संग्रहित हो जाते हैं और घातक प्रभाव जो है वो डालते हैं। तो ऐसा कौन सा विटामिन है? ऐसा है विटामिन ए तथा डी। तो इस क्वेश्चन का जो सही आंसर होगा वो होगा option number D, A, vitamin A और विटामिन डी। विटामिन डी जो होता है वो कैल्सीफेरॉल होता है और विटामिन ए का रासायनिक नाम रेटिनॉल होता है। नेक्स्ट है कि इनमें से भारत के किस वायसराय ने निर्वाचित स्थानीय सरकारी निकायों के सृजन की पहल की थी? तो यह किया था लॉर्ड रिपन ने। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा वो होगा option number A, Lord Ripon. याद रखिएगा लॉर्ड रिपन जो था वो अठारह सौ बेरासी में वर्नाकुलर प्रेस एक्ट को समाप्त करता है, जो कि लिट्टन के द्वारा अठारह सौ अठहत्तर में लगाया गया था। लॉर्ड रिपन जो था वो सिविल सेवा में प्रवेश की अधिकतम आयु को 19 वर्ष से बढ़ाकर 21 वर्ष कर दिया था। लॉर्ड रिपन के समय में ही सर्वप्रथम अठारह सौ इक्यासी में नियमित जनगणना करवाई गई थी। लॉर्ड रिपन ने ही स्थानीय स्वशासन की शुरुआत भी किया था। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 25, कह रहा है रूर क्षेत्र का सबसे महत्वपूर्ण औद्योगिक क्षेत्र कौन है? तो रूर क्षेत्र जो है वो जर्मनी का सबसे महत्वपूर्ण औद्योगिक क्षेत्र है और कोयला जो है वो जर्मनी का सर्व सर्वप्रमुख खनिज है, जिसका प्रमुख उत्पादन क्षेत्र जो है वो वही रूर बेसिन ही है। रूर बेसिन में सबसे ज़्यादा बिटुमिनस कोयला मिलता है। रूर बेसिन को जर्मनी का काला प्रदेश और यूरोप का औद्योगिक हृदय स्थल भी कहा जाता है। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर बी, जर्मनी। आगे कह रहा है कि भारत के दक्कन के पठार पर बेसॉल्ट निर्मित लावा शैलों का निर्माण हुआ है। तो भारत के दक्कन के पठार पर बेसॉल्ट निर्मित लावा शैलों का निर्माण जो है वो क्रिस्टेशस युग में हुआ है, जिसके दौरान अत्यधिक ज्वालामुखी उद्गार से दक्कन ट्रैप का निर्माण हुआ है। तो इस क्वेश्चन का जो सही आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर सी। नेक्स्ट कह रहा है कि इनमें से कौन सी भारत की सबसे ऊंची चोटी है? ऑप्शंस में दिया गया है कंचनजंगा, अनाईमुडी, कामेट और माउंट एवरेस्ट। तो कंचनजंगा इसके अकॉर्डिंग टू ऑप्शन हो जाएगा भारत की सबसे ऊंची चोटी। दुनिया के सबसे ऊंची चोटी माउंट एवरेस्ट और भारत की सबसे ऊंची चोटी गॉडविन ऑस्टिन है। ठीक है, कंचनजंगा की ऊंचाई जो है वो आठ हज़ार पाँच सौ अंठानवे मीटर है और यह जो है वो हिमालय की तीसरी सबसे ऊंची चोटी है जो कि सिक्किम में स्थित है। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा वो होगा option number A, Kanchenjunga. Next question कह रहा है कि टॉर्नेडो बहुत प्रबल उष्णकटिबंधीय चक्रवात है जो उठते हैं। तो टॉर्नेडो उष्णकटिबंधीय चक्रवात है जो कि कैरिबियन सागर में आता है। तो इस क्वेश्चन का जो सही आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर ए, कैरेबियन सागर में। चक्रवात से याद रखिएगा, चक्रवात की दिशा जो है वो उत्तरी गोलार्ध में घड़ी की सुई की विपरीत दिशा में होता है और दक्षिणी गोलार्ध में घड़ी की सुई की दिशा में होता है।
नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 29, कह रहा है 1931 में निम्नलिखित में से कौन जो है वो इंडियन नेशनल कांग्रेस के अध्यक्ष थे? तो 1931 में वल्लभ भाई पटेल जो थे वही अध्यक्ष थे और कांग्रेस का वार्षिक अधिवेशन जो है वो कराची में आयोजित किया गया था और इसी कांग्रेस के अधिवेशन में मौलिक अधिकार और आर्थिक अधिकार संबंधित प्रस्ताव जो है वो पारित किया गया था। तो इस क्वेश्चन का जो सही आंसर होगा वो होगा option number B, Sardar Vallabh Bhai Patel. Next है कि निम्नलिखित का सही कालानुक्रम क्या है? शिमला समझौता, भारत सोवियत संधि, फरक्का समझौता और ताशकंद समझौता। देखिए सबसे पहले हुआ था ताशकंद समझौता 10 जनवरी 1966 को भारत पाकिस्तान के बीच। फिर उसके बाद भारत सोवियत संधि होता है 1971 में। फिर होता है शिमला समझौता 1972 में भारत पाकिस्तान के बीच। फिर होता है फरक्का समझौता 1996 में, जिस समझौते के द्वारा भारत और बांग्लादेश के बीच गंगा नदी के जल बंटवारे का समझौता हुआ था। तो इस क्वेश्चन का जो सही आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर ए। आगे है कि निम्नलिखित में से कौन जो है वो भारत के सबसे युवा राष्ट्रपति थे? तो भारत के सबसे युवा राष्ट्रपति थे श्री नीलम संजीव रेड्डी। जो और नीलम संजीव रेड्डी से एक बार याद रखिएगा, वो एक ऐसे राष्ट्रपति हुए थे जो एक बार वो चुनाव में हार गए थे और फिर बाद में एकदम से निर्विरोध राष्ट्रपति जो है वो निर्वाचित हुए थे। तो इस क्वेश्चन का जो सही आंसर होगा वो होगा option number A, Shri Neelam Sanjiva Reddy. राष्ट्रपति पद का प्रावधान जो है वो अनुच्छेद बावन में वर्णित है, ध्यान रखिएगा। आगे कह रहा है कि राष्ट्रीय कृषि बीमा योजना की शुरुआत किस वर्ष हुई थी? तो राष्ट्रीय कृषि बीमा योजना की शुरुआत उन्नीस सौ निन्यानवे दो हज़ार में हुआ है। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर बी। आगे है कि आ, किसी चट्टान में नत बलन को यानी डाउनफोल्ड को क्या कहा जाता है? तो डाउनफोल्ड को अभिनति कहा जाता है। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर ए। आगे है कि सेंटोसा द्वीप जो है वो किस देश में स्थित है? तो यह सिंगापुर देश में स्थित है। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर सी, सिंगापुर में। सिंगापुर से याद रखिएगा, सिंगापुर जो है वो हंड्रेड परसेंट नगरीकृत देश है। नेक्स्ट है कि दहेज प्रतिषेध अधिनियम जो है वो कब लागू किया गया था? तो दहेज प्रतिषेध अधिनियम 1961 में लागू किया गया था, जिसके अंतर्गत दहेज लेने या देने में सहयोग करने वाले को पाँच वर्ष की कैद या फिर पंद्रह हजार रुपये का जुर्माना का प्रावधान जो है वो किया गया है। तो इस क्वेश्चन का जो सही आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर डी, उन्नीस सौ इकसठ। नेक्स्ट है कि हड़प्पा संस्कृति के संदर्भ में शैलकृत स्थापत्य के प्रमाण जो है वो कहाँ से मिले हैं? तो हड़प्पा संस्कृति के संदर्भ में शैलकृत स्थापत्य के प्रमाण जो है वो धौलावीरा से मिला है। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा वो होगा option number A, Dholavira. Dholavira जो है वो हड़प्पा सभ्यता की भारत में स्थित सबसे बड़ी जनसंख्या की दृष्टि से बसती है और धौलावीरा को भारत का चालीसवां विश्व धरोहर स्थल के रूप में यूनेस्को में भी शामिल किया जा चुका है। आगे है कि मनुष्य की खोपड़ी में कुल कितनी अस्थियां होती हैं? तो मनुष्य के खोपड़ी में कुल उनतीस अस्थियां होती हैं। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर सी।
नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 43, कह रहा है कि किस पाल राजा ने बौद्धों के लिए प्रसिद्ध विक्रमशिला विश्वविद्यालय की स्थापना किया था? तो विक्रमशिला विश्वविद्यालय की स्थापना जो है वो धर्मपाल के द्वारा किया गया था। तो इस क्वेश्चन का जो सही आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर डी, धर्मपाल के द्वारा भागलपुर में विक्रमशिला विश्वविद्यालय की स्थापना किया गया था। साथ ही साथ यह जो है वो नालंदा विश्वविद्यालय को आर्थिक सहयोग भी दिया था। विक्रमशिला जो विश्वविद्यालय है वो बौद्ध धर्म के ब्रजयान शाखा का प्रमुख केंद्र था। धर्मपाल से याद रखिएगा, धर्मपाल जो था वो परम सौगात की उपाधि धारण किया था। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 44, कह रहा है सबसे पहला और सबसे पुराना अंतर सरकारी संगठन कौन सा है? तो वो कौन सा है? वो है Central Commission for Navigation on the Rhine. तो इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा वो होगा option number D, C C N R, जिसकी स्थापना जो है वो 1815 में और इसका मुख्यालय जो है वो फ्रांस में स्थित है। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 45, कह रहा है कि प्रसिद्ध विजय विट्ठल मंदिर जिसके छप्पन तछित स्तंभ संगीतमय स्वर निकालते हैं कहाँ अवस्थित है? तो यह हम्पी में अवस्थित है। तो इस क्वेश्चन का जो सही आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर सी, हम्पी में। विट्ठल मंदिर का जो निर्माण है वो विजयनगर साम्राज्य के तुलु वंश के जो महाप्रतापी राजा थे कृष्णदेव राय, उन्हीं के द्वारा करवाया गया था। और हम्पी जो था वो विजयनगर राज्य की राजधानी तुंगभद्रा नदी के तट पर अवस्थित है। नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है कि दीन इलाही बनाने का मूल उद्देश्य क्या था? तो दीन इलाही बनाने का मूल उद्देश्य जो था वो वैश्विक निष्ठा था। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर बी, वैश्विक निष्ठा। दीन इलाही धर्म जो है वो अकबर ने पंद्रह सौ बेरासी में चलाया था और दीन इलाही धर्म को तौहीद इलाही धर्म के नाम से भी जाना जाता है। और इस धर्म को मानने वाले को प्रतिमात्मक रूप से अपना शरीर, धन, संपत्ति, मान सम्मान और धर्म को सम्राट के समक्ष जो है वो समर्पण करना होता था। एक क्वेश्चन पूछा जाता है कि इस धर्म को मानने वाला पहला और अंतिम हिंदू कौन था? तो वो बीरबल था। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 47 कि व्यापकत्व का सिद्धांत नीति जो है वो किसने तैयार किया था? तो व्यापकत्व का सिद्धांत नीति जो है वो लॉर्ड डलहौजी के द्वारा तैयार किया गया था। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा वो होगा option number C, Lord Dalhousie के द्वारा। लॉर्ड डलहौजी ही जो था वो 1848 में व्यापकत्व नीति लाया था और सर्वप्रथम सतारा को ब्रिटिश भारत में विलय किया था। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 48, कह रहा है भारत में पश्चिमी शिक्षा एवं अंग्रेजी शिक्षा शुरू करने की वकालत जो है वो किसने किया था? तो राजा राम मोहन राय के द्वारा किया गया था। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर बी, राजा राम मोहन राय। ऐसे भारत में अंग्रेजी शिक्षा का जनक जो है वो लॉर्ड मैकाले को माना जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है कि ईंधन के जलते समय उसमें जो कार्बन और हाइड्रोजन मौजूद होते हैं वो होते हैं तो वो कार्बन डाइऑक्साइड और जलवाष्प में बदल जाते हैं। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा वो होगा option number B, carbon dioxide और जलवाष्प में बदल जाते हैं।
नेक्स्ट क्वेश्चन है कि निम्न में से किसने मूल संविधान के हिंदी संस्करण का सुलेखन किया है? तो मूल संविधान के हिंदी संस्करण का जो सुलेखन है वो बसंत कृष्ण वैद्य के द्वारा किया गया है और मूल प्रस्तावना को प्रेम बिहारी नारायण रायजादा के द्वारा हस्तलिखित किया गया है। तो इस क्वेश्चन का जो सही आंसर होगा वो होगा option number C, Prem Bihari Narayan Raizada. Next question कह रहा है कि निम्न में से कौन जो है वो सीबीआई का आदर्श वाक्य है? तो सीबीआई का आदर्श वाक्य जो है वो है उद्यम, निष्पक्षता तथा ईमानदारी। तो इस क्वेश्चन का जो सही आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर डी। सीबीआई की स्थापना जो है वो उन्नीस में हुआ था और यह गृह मंत्रालय के एक प्रस्ताव के द्वारा किया गया था। नेक्स्ट है कि जिस बिंदु पर किसी पदार्थ की ठोस, तरल तथा गैसीय रूपों का सह अस्तित्व होता है उसको क्या कहा जाता है? तो उसको ट्रिपल पॉइंट कहा जाता है। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा वो होगा option number C. Next question कह रहा है कि जीवित तंत्रों के में निम्न प्रकार के यौगिकों पर विचार कीजिए। उपयुक्त तीनों में से कौन से वर्ग के यौगिक जो है वो जीवित तंत्र में महत्वपूर्ण कार्य प्रकार यानी कि की फंक्शन जो है वो निष्पादित करता है? तो हार्मोन करता है, एंजाइम भी करता है, लिपिड नहीं करता है। तो इस क्वेश्चन का जो सही आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर सी, एक और दो जो है वो करता है। नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है कि प्रत्यक्ष लोकतंत्र सरकार का ऐसा तंत्र है जिसमें लोग सिविल सेवकों को चुनते हैं, यही गलत है। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा वो होगा option number A. Next question कह रहा है निम्नलिखित में से किसमें राज्यसभा की कोई भूमिका नहीं होती है? तो उपराष्ट्रपति के निर्वाचन में होता है, अध्यक्ष स्पीकर के निर्वाचन में कोई भूमिका नहीं होती है। राज्यसभा की कोई भूमिका स्पीकर को चुनने में नहीं होती है, स्पीकर जो है वो लोकसभा के सदस्यों में से चुना जाता है। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर बी। नेक्स्ट है कि राज्य विधानमंडल के अपर हाउस का सृजन या अनुमूलन करने की शक्ति निम्नलिखित में से किसमें निहित है? तो राज्य विधानमंडल के अपर हाउस का सृजन या उन्मूलन करने का अधिकार जो है वो संसद को है। अनुच्छेद 169 के अधीन जो है वो विधान परिषद का सृजन या विघटन होता है। तो इस क्वेश्चन का जो सही आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर बी, संसद में। लेकिन संसद को ऐसा प्रस्ताव लाने से पूर्व उस राज्य के विधानसभा के द्वारा ऐसे प्रस्ताव का संकल्प जो है वो पारित होना आवश्यक होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 67, कह रहा है निम्न में से अल्पसंख्यकों को प्रतिनिधित्व प्रदान करने की सबसे अच्छी पद्धति कौन सी है? तो अनुपातिक प्रतिनिधित्व प्रणाली जो है वो अल्पसंख्यकों को प्रतिनिधित्व की एक प्रमुख विधि है, जिसके कि दो प्रकार होते हैं। एक होता है एकल मत संक्रमणीय पद्धति और दूसरा होता है सूची प्रणाली। और एकल मत संक्रमणीय मत पद्धति को हेयर प्रणाली भी कहा जाता है। तो इस क्वेश्चन का जो सही आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर ए, हेयर प्रणाली। नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है कि सूर्य और पृथ्वी के बीच चंद्रमा कब आता है? तो सूर्य और पृथ्वी के बीच चंद्रमा आने पर सूर्य ग्रहण होता है। तो इस क्वेश्चन का जो सही आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर बी, सूर्य ग्रहण होता है। और पूर्ण सूर्य ग्रहण जो है वो हमेशा अमावस्या के दिन ही लगता है।
नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 69, कह रहा है भारत के किस राज्य में खारे जल की सबसे बड़ी झील है? तो उड़ीसा में है खारे पानी का झील है चिल्का झील। तो इस क्वेश्चन का जो सही आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर सी उड़ीसा। लेकिन याद रखिएगा जो सांभर झील है राजस्थान का वो सबसे खारा भारत का झील है। नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है कि चीन के उत्पादन में, चीनी के उत्पादन में उत्पाद सीरा जो है वो निम्नलिखित में से किस पदार्थ में बदला बदल जाता है? तो यह किस में बदल जाता है? अल्कोहल में। तो इस क्वेश्चन का जो सही आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर ए अल्कोहल में। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि राणा प्रताप सागर बांध का निर्माण जो है वो निम्नलिखित में से किस नदी पर किया जाता किया गया है? तो राणा प्रताप सागर बांध जो है वो चंबल नदी पर अवस्थित है। तो इस क्वेश्चन का जो सही आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर बी चंबल नदी पर। याद रखिएगा गंगा सागर परियोजना भी जो है वो चंबल नदी पर ही मध्य प्रदेश में स्थित है और जवाहर सागर परियोजना भी जो है वो चंबल नदी पर ही स्थित है। नेक्स्ट है कि समुद्र के पानी का घनत्व जो है वो किस प्रकार बढ़ता जाता है? तो गहराई व खारापन दोनों में वृद्धि होता है तो समुद्र के पानी का घनत्व जो है वो बढ़ता जाता है। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर डी। नेक्स्ट है कि इंटरपोल का मुख्यालय कहाँ है? तो इंटरपोल का मुख्यालय जो है वो लियोनस में स्थित है और लियोनस है क्या? एक फ्रांस का शहर है, पेरिस के पास। इंटरपोल जो है वो अंतर्राष्ट्रीय अपराध पुलिस संगठन से संबंधित है। तो इस क्वेश्चन का जो सही आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर सी। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर 74, कह रहा है भारत में वन्यजीव संरक्षण अधिनियम जो है वो किस वर्ष लागू किया गया था? तो वन्यजीव संरक्षण अधिनियम जो है वो 1972 में लाया गया था। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर है वो है ऑप्शन नंबर सी 1972 में। आगे कह रहा है कि चाहे मुझे आपका मत मिला या नहीं, मैंने आपको सुना है, मैंने आपसे सीखा है, आपने मुझे बेहतर राष्ट्रपति बनाया है, यह किसने कहा है? तो यह जो है वो बराक ओबामा के द्वारा कहा गया है। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा वो होगा option number A Barack Obama के द्वारा। बराक ओबामा जो थे वो 20 जनवरी 2009 से लेकर 20 जनवरी 2017 तक डेमोक्रेटिक पार्टी की ओर से अमेरिका के राष्ट्रपति रहे हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि निम्नलिखित में से किसके संश्लेषण के लिए कोलेस्ट्रॉल जो है वो आवश्यक होता है? तो कोलेस्ट्रॉल जो है वो एस्ट्राडियोल के संश्लेषण के लिए आवश्यक आवश्यक होता है। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर बी। कोलेस्ट्रॉल जो होता है वो शरीर में बसीय अम्लों में जमाव के कारण उत्पन्न होता है। नेक्स्ट है कि ऊंचाई पर मनुष्य में लाल रुधिर कणों की संख्या क्यों बढ़ जाती है? क्योंकि देखिए ऊपर जाने पर दाब घटने से आयतन बढ़ने के कारण रक्त कणिकाओं की संख्या में वृद्धि हो जाती है। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर बी, ऑक्सीजन कम हो जाता है। ध्यान रखिएगा जो लाल रुधिर कणों हैं उनके जीवन काल जो है वो लगभग 120 दिनों का होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 83, कह रहा है डीआरडीओ द्वारा विकसित उस रोबोट का क्या नाम है जो खतरनाक वस्तुओं का पता लगाने, उन्हें नियंत्रित करने और उन्हें नष्ट करने के लिए उपयोग में लाया जाता है? तो उसका नाम क्या है? उसका नाम है दक्ष रोबोट, जो कि भारत का पहला एंटी टेरर रोबोट है और इस रोबोट को 500 मीटर की दूरी से नियंत्रित जो है वो किया जा सकता है। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर सी दक्ष।
आगे है कि यकृत में यूरिया का संश्लेषण कैसे होता है? तो यकृत में यूरिया का संश्लेषण जो है वो ऑर्निथिन चक्र के द्वारा होता है। तो इस क्वेश्चन का जो सही आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर डी। नेक्स्ट है कि प्रकाश संश्लेषण में किसका ऑक्सीकरण होता है? तो प्रकाश संश्लेषण में देखिए एक्चुअली होता क्या है कि हरे पादप कोशिकाओं के भीतर संपन्न होने वाली जटिल रासायनिक प्रतिक्रियाओं की श्रृंखला होती है और इसके फलस्वरूप ग्लूकोज का संश्लेषण होता है और जल का ऑक्सीकरण होता है। तो इस क्वेश्चन का जो सही आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर सी, जल का ऑक्सीकरण होता है। आगे है कि उत्तर ध्रुवीय वृत्त से भूमध्य रेखा तक जाने के लिए किसी व्यक्ति को बायोम के किस क्रम से गुजरना होगा? तो उसको टुंड्रा, टैगा, समशीतोष्ण वन, उष्णकटिबंधीय वर्षा वन से गुजरना होगा। तो इस क्वेश्चन का जो सही आंसर होगा वो होगा option number D. Next question है क्वेश्चन नंबर 87, कह रहा है कि निम्न प्रधानमंत्री को उनके कार्यकाल के अनुसार व्यवस्थित कीजिए। पीवी नरसिम्हा राव की अगर बात करते हैं तो इनका कार्यकाल उन्नीस सौ इक्यानवे से उन्नीस सौ छियानवे तक था। अटल बिहारी वाजपेयी की बात करते हैं तो इनका कार्यकाल उन्नीस सौ छियानवे में था और फिर उसके बाद उन्नीस सौ अंठानवे में, उन्नीस सौ अंठानवे से उन्नीस सौ निन्यानवे प्रधानमंत्री बने और फिर उन्नीस सौ निन्यानवे से दो हज़ार चार तक रहे। एच डी देवगौड़ा की बात करते हैं तो ये उन्नीस सौ छियानवे से संतानवे तक रहे। इंद्र कुमार गुजराल की बात करते हैं तो उन्नीस सौ संतानवे से उन्नीस सौ अंठानवे तक रहे। इनको अरेंज कीजिएगा तो सही आंसर जो होगा वो होगा option number C. Next question है कि निम्नलिखित में से किस अनुच्छेद में पंचायतों के निर्वाचन का उल्लेख किया गया है? तो पंचायतों के निर्वाचन का उल्लेख जो है वो अनुच्छेद 243 के ट में किया गया है। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर ए। और ऑप्शंस की बात करते हैं तो अनुच्छेद 243 के न के तहत न्यायालय पंचायतों के निर्वाचन में हस्तक्षेप नहीं कर सकता है, यह बात कही गई है। 243 के झ के तहत पंचायतों को वित्तीय स्थिति की समीक्षा हेतु वित्त आयोग के गठन का प्रावधान किया गया है और अनुच्छेद 243 के ख में पंचायतों के गठन का प्रावधान जो है वो किया गया है। आप लोगों को याद होगा तिहत्तरवां संविधान संशोधन उन्नीस सौ बानवे, जिसके तहत पंचायती राज संस्थाओं को संवैधानिक स्थिति एवं सुरक्षा जो है वो प्रदान किया गया है और 24 अप्रैल को पंचायती राज दिवस जो है वो मनाया जाता है। नेक्स्ट है कथन और कारण दिया गया है। कह रहा है भारतीय प्रेस अधिनियम 1978 के अंतर्गत इंडियन प्रेस काउंसिल की स्थापना की गई थी। ये जो है वो गलत है क्योंकि भारतीय प्रेस अधिनियम 1978 के अंतर्गत धारा 15 में भारतीय प्रेस काउंसिल को शक्तियां प्रदान की गई थी। भारतीय प्रेस परिषद की स्थापना जो है वो 4 जुलाई 1966 को हुआ था। फिर आपातकाल में इसको भंग कर दिया गया था और फिर 1979 में इसको पुनः गठन करके भारतीय प्रेस परिषद जो है वो किया गया था। फिर कह रहा समाचार पत्रों एवं एजेंसियों की कार्य प्रणाली में आवश्यक सुधार करना इस संस्थान का मुख्य उद्देश्य है, तो ये बिल्कुल सही है। तो इस क्वेश्चन का जो सही आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर डी। यहाँ ए गलत है परंतु आर जो है वो सही है। आगे कह रहा है कि प्रसिद्ध जुलू जनजाति किस देश से संबंधित है? तो जुलू जनजाति जो है वो दक्षिण अफ्रीका से संबंधित है। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर डी, दक्षिण अफ्रीका से संबंधित है। जुलू जनजाति जो है वो मुख्य रूप से जाम्बिया, जिम्बाब्वे और मोजाम्बिक देशों में पाया जाता है।
नेक्स्ट कह रहा है कि सुमेलित करने के लिए एक साइड अभ्यारण्य के नाम दिए गए हैं, दूसरे साइड राज्यों के नाम दिए गए हैं। जिम कॉर्बेट नेशनल पार्क जो है वो उत्तराखंड में है, काजीरंगा नेशनल पार्क आसाम में है, रणथंभौर नेशनल पार्क राजस्थान में है और पेरियार नेशनल पार्क जो है वो केरल में है। तो इस क्वेश्चन का जो सही आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर सी। नेक्स्ट है कि सूची एक और सूची दो को मिलाना है, एक साइड राज्य दिए गए हैं और दूसरे साइड जनसंख्या घनत्व दिया गया है। तो सबसे ज़्यादा जनसंख्या घनत्व तो बिहार का ही है, तो बिहार जो होगा वो ग्यारह सौ छः के साथ मैच करेगा। उसके बाद अगर बात करते हैं केरल की, तो केरल जो है वो 859 के साथ मैच करेगा। उसके बाद अगर बात करते हैं पश्चिम बंगाल का तो 1029 मैच करेगा और उत्तर प्रदेश की अगर बात करते हैं तो 828 मैच करेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 93, कह रहा है कि यदि लोगों के एक विशेष समूह को केरल में तेलुगु माध्यम के स्कूल खोलने की अनुमति नहीं दी जाती है तो उसे किस मौलिक अधिकार का उल्लंघन माना जाएगा? तो उसको जो है वो सांस्कृतिक एवं शैक्षणिक अधिकार का उल्लंघन माना जाएगा। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर डी। आप लोग पढ़े होंगे भारतीय संविधान के अनुच्छेद 30, इसी के तहत किसी भी अल्पसंख्यक समुदाय के लोगों को शिक्षण संस्थान की स्थापना करने एवं उसके प्रशासन को चलाने का अधिकार जो है वो दिया गया है। एक पढ़े होंगे धार्मिक स्वतंत्रता का अधिकार अनुच्छेद 25 से लेकर 28 तक, फिर एक स्वतंत्रता का अधिकार अनुच्छेद 19 से लेकर उन्नीस बाईस तक, और एक है सामान्यता का अधिकार अनुच्छेद 14 से लेकर 18 तक में वर्णित है। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 94, कह रहा है निम्नलिखित में से दक्षिण अफ्रीका की प्रशासनिक राजधानी कौन सी है? देखिए दक्षिण अफ्रीका की प्रशासनिक राजधानी है प्रिटोरिया। केपटाउन जो है वो दक्षिण अफ्रीका की विधायी राजधानी है और दक्षिण अफ्रीका का जो सबसे बड़ा नगर है वो है जोहान्सबर्ग। तो इस क्वेश्चन का जो सही आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर डी। आगे कह रहा है कि प्रत्येक वर्ष अंतर्राष्ट्रीय महिला दिवस कब मनाया जाता है? तो अंतर्राष्ट्रीय महिला दिवस 8 मार्च को मनाया जाता है। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर ए 8 मार्च। अगर और ऑप्शंस की बात करते हैं तो 10 मार्च को सी I S F दिवस मनाया जाता है, 28 फरवरी को राष्ट्रीय विज्ञान दिवस मनाया जाता है और 18 मार्च को आयुध निर्माण दिवस जो है वो मनाया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है कि रिपब्लिक पुस्तक के लेखक कौन है? तो रिपब्लिक पुस्तक के लेखक हैं कौन? प्लेटो। तो इस क्वेश्चन का जो सही आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर सी। अच्छा, लियो टॉलस्टॉय की एक पुस्तक है, ध्यान रखिएगा, बार एंड पीस, ये अक्सर एग्जाम में पूछा जाता है। आगे कह रहा है कि पंडवानी लोकनृत्य का संबंध जो है वो किस राज्य से है? तो पंडवानी हो गया, सुआ हो गया, चंदेनी हो गया, बिमला हो गया, थापटी हो गया, परघोनी हो गया, सैला हो गया, ये सब जो है वो छत्तीसगढ़ का लोक नृत्य है। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा वो होगा option number D Chhattisgarh. Next question कह रहा है कि तात्या टोपे उन सेना नायकों में से एक थे जिन्होंने भारतीय स्वतंत्रता संग्राम में भाग लिया था। तो तात्या टोपे जो है वो अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह में कानपुर में भारतीय क्रांतिकारियों का नेतृत्व नाना साहेब के साथ मिलकर किया था। तो इस क्वेश्चन का जो सही आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर ए अठारह सौ सत्तावन। और तात्या टोपे का मूल नाम जो है वो रामचंद्र पांडुरंग है।
नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है निम्न में से किसने भारतीय संविधान को हिंदुओं का निकाय कहा है? तो भारतीय संविधान को हिंदुओं का निकाय जो है वो लॉर्ड विस्काउंट के द्वारा कहा गया है। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर डी। अगर और ऑप्शंस की बात करते हैं तो ग्रेनविले ऑस्टिन से याद रखिएगा, इसके अनुसार संविधान सभा एक दलीय देश का एक दलीय निकाय है, सभा ही कांग्रेस है और कांग्रेस ही भारत है। विंस्टन चर्चिल की बात करते हैं तो इसके अनुसार संविधान सभा ने भारत के केवल एक बड़े समुदाय का प्रतिनिधित्व किया है। और निराजुद्दीन अहमद की अगर बात करते हैं तो ये इसने कहा है कि संविधान सभा को अपवहन समिति कहकर पुकारा है। आगे कह रहा है बास्केटबॉल के खेल में प्रत्येक पक्ष पर कितने खिलाड़ी होते हैं? तो बास्केटबॉल पर पाँच खिलाड़ी होते हैं। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर बी, पाँच खिलाड़ी होते हैं। वॉलीबॉल में छः होते हैं, वाटर पोलो में सात होता है, पोलो में चार होता है, हॉकी, क्रिकेट, फुटबॉल ये सब में ग्यारह होते हैं, खो खो में नौ होता है, नेट बॉल में सात होते हैं और रग्बी फुटबॉल में पंद्रह होते हैं। तो यह था हमारा आज का वीडियो। आज का वीडियो आप लोगों को कैसा लगा कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। साथ ही साथ यह सुपर फास्ट रिवीजन का जो सीरीज है वो आप लोगों के लिए कितना हेल्पफुल हो रहा है ये भी कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। वीडियो पसंद आ रहा है तो अपने दोस्तों के साथ शेयर करना ना भूलें। अभी तक आप इस चैनल पर नए हैं या चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और साथ ही साथ बेल आइकन दबा लीजिए ताकि हमारे सारे वीडियो के नोटिफिकेशन जो है वो आपको मिलते रहे। इसका अगर आप लोगों को pdf चाहिए तो pdf के लिए वीडियो के दिए गए डिस्क्रिप्शन लिंक से जाकर आप या तो WhatsApp Group join कर लीजिए या फिर टेलीग्राम ग्रुप ज्वाइन कर लीजिए, वहाँ इसका pdf जो है वो आप लोगों को प्रोवाइड करवा दिया गया है। Thanks for watching.